हेलो दोस्तों, कैसे हैं सब? मैं आशा करती हूँ कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे, हैप्पी होंगे, हेल्दी होंगे और आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है मेरी न्यू वीडियो में। और मेरी आज की वीडियो है small non modular kitchen tour. मेरा जो छोटा सा Non modular kitchen है इसका टूर लेकर के हाजिर हूँ। वैसे तो दोस्तों मैं डेली व्लॉग की वीडियो बनाती हूँ जिनमें आप सभी लोगों ने मेरे किचन को बहुत बार देखा होगा, लेकिन आज मैं स्पेशली आप सभी लोगों के साथ में अपना small non modular kitchen tour share कर रही हूँ और साथ में ये भी शेयर करूँगी कि किस तरीके से इसको मैं मैनेज करती हूँ और किस तरीके से तरीके से इसको मैं साफ़ सुथरा करके रखती हूँ। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। और सबसे पहले काउंटर टॉप पर यहाँ पर मैं दिखा दूँ, जो है कॉर्नर में मैंने बहुत सारी चीज़ें रखी हुई हैं, जैसे कि कुछ मसाले हैं नीचे डिब्बे में, मसालदानी है, उसी के ऊपर मैंने तेल का डिब्बा रखा है, चाय की केतली और कटलरी स्टैंड जो है, चम्मच वगैरह वो सारे मैंने यहीं पे रखे हुए हैं। साथ में चॉपिंग बोर्ड और पानी की बाल्टी, पानी की बॉटल वगैरह सारा कुछ मैं यहीं पर रखती हूँ एक कॉर्नर में, क्योंकि छोटा सा प्लेटफॉर्म है तो चीज़ें मैनेज करना बहुत मुश्किल होता है। सामने मैंने गैस चूल्हा रखा है, साइड में रोटी का डिब्बा और साथ में एक इलेक्ट्रॉनिक जो केटल होती है वो रखी है, क्योंकि इसकी जो है सुबह सुबह बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। और इस साइड है सिंक, सिंक के ऊपर मैंने दो रैक हैंग करके रखी हैं जिनमें डेली के कप ग्लास होते हैं और इधर हुक लगा करके मैंने छन्नी वगैरह हैंग किए हैं। और सामने की जो टाइल्स हैं उस पर मैंने वॉलपेपर लगा के रखा है। तो ये मैंने मीशो से मंगाया है, बहुत ही बढ़िया निकला है। साथ में जब लगाया है तो उसका लुक भी बहुत अच्छा लग रहा है। और इसके ऊपर जो रैक है तो इस रैक में मैं रखती हूँ मसालों के डिब्बे, दाल वगैरह, साथ में और बहुत सारे डिब्बे होते हैं जिनमें हमें ज़रूरत पड़ती है चीज़ों की। और इधर मेरी रखी है मिक्सी, चॉपिंग जार रखा है और साथ में यहाँ पर कुछ बर्तन रखे हैं, ट्रे वगैरह जिनकी हमें डेली में ज़रूरत पड़ती है। और ऊपर मैंने रखा एक बड़ा सा ये जो कार्डबोर्ड का डिब्बा, तो इसमें जिन चीज़ों को मैं बहुत कम यूज़ करती हूँ तो उनको मैं ऊपर रखती हूँ। उधर प्लास्टिक की बाल्टियों में भी स्टील के बर्तन रखे हुए हैं। सामने के डिब्बे रखे हैं तो सामने मैंने डिब्बों में चीनी वगैरह, दाल वगैरह स्टोर करके रखा है। और इधर है मेरा बर्तन का स्टैंड, इसके नीचे भी मैंने यहाँ पे कुछ बर्तन रखे हैं जुगाड़ करके। और इधर वॉल पर भी मैंने कुछ बर्तन हैंग किए हैं। और दोस्तों दरवाजे का जो पीछे का एरिया है तो इसको मैंने कुछ इस तरीके से यूज किया है। इस पर भी मैंने हुक लगा करके पीछे जो ढक्कन है, छलनी वगैरह हैंग की है। साथ में फ्राई पैन, डेली में हमें झोले वगैरह की ज़रूरत पड़ती है, मार्केट जाते हैं तो सब्ज़ी वगैरह लाने के लिए, तो वो सारा कुछ मैंने हैंग करके रखा है। और यहाँ पर इस डिब्बे में जैसे बिस्किट वगैरह होते हैं तो मैं रख देती हूँ बच्चों के लिए। और बस बिल्कुल छोटा सा जो किचन होता है तो इसको साफ़ करना और मैनेज करना बहुत मुश्किल होता है, तो इसको मैं इसी तरीके से साफ़ रखती हूँ कि जितनी कम चीज़ें होंगी हमें उतनी ही कम सफाई करनी होगी।
और जब कम चीज़ें होती हैं तो मैनेज करना भी थोड़ा आसान होता है। लेकिन किचन एक ऐसी चीज़ है जहाँ पर हम कितना भी कम सामान रखें, लेकिन हमें जो है ज़रूरत पड़ती रहती है। इधर सिंक एरिया मैंने आप लोगों को दिखाया तो सिंक एरिया में कोशिश करती हूँ कि साफ़ सुथरा रखूँ। और यहाँ पर नीचे मेरी सब्ज़ी की जो टोकरी है वो रखी है, साइड में मैंने सिलेंडर रखा है और नीचे मैंने लकड़ी के जो पटरे होते हैं उनके ऊपर मैंने आटे चावल के ड्रम रखे हैं। वैसे मैं नीचे ही रखती थी, लेकिन फिर क्या था, नीचे साफ़ सफाई में थोड़ी दिक्कत जाती थी। और इधर मैंने अपना बर्तन का एक स्टैंड रखा हुआ है जिनमें बड़े बर्तन, कढ़ाई जो होती हैं, कढ़ाई साथ में परात वगैरह हैं वो रखी हैं, कुकर वगैरह रखे हैं। और यहाँ पर नीचे मैंने कुछ स्टील के जो हमें टोकरी वगैरह ज़रूरत पड़ती हैं वो रखी हैं। तो देखो दोस्तों, अभी जो ज़माना चल रहा है वो तो है modular kitchen का, जिनमें बड़ी बड़ी मतलब अच्छी अच्छी रैक वगैरह लगी होती हैं जो कि देखने में बहुत सुंदर लगती हैं। लेकिन कुछ घर ऐसे भी हैं मेरी मेरे किचन की तरह जिनके अभी भी जो है किचन Non modular है, ओपन किचन है। तो ओपन किचन जब होता है दोस्तों तो एक तो होती है सफाई में दिक्कत, बहुत जल्दी जल्दी गंदा होता है तो हमें जल्दी जल्दी साफ़ करना पड़ता है। दूसरा, छोटा किचन होता है तो चीज़ों को मैनेज करना बहुत मुश्किल होता है।
करती हूँ कि अपने छोटे से किचन में कम से कम और ज़रूरत की ही चीज़ें रखूँ ताकि मुझे मैनेज करने में भी आसानी हो, साथ ही साफ़ सफाई में। उम्मीद करती हूँ दोस्तों कि आप लोगों को मेरा छोटा सा किचन पसंद आया होगा। पसंद आया है तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं दोस्तों फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।